Good morning students. Welcome back. Democratic Politics Part 2 from 10th class. Today we are continue our fourth chapter Gender, Religion and Caste. In last videos you have studied about the topic gender. Now we will continue the same topic. हम लोग इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। देखिए यहाँ से हमने कंटिन्यू लास्ट तक हमने यहाँ तक कर चुके हैं हम लोग। Women face disadvantages, discrimination and oppress in various way. कहते हैं कि जो औरतें होती हैं उनको एक तरह से अनदेखा किया गया, उनके साथ भेदभाव किया गया, उनको दबाने का प्रयास किया गया। यानी कि ये क्वेश्चन हमारा बोर्ड परीक्षाओं में भी आता है। तो देखिए कहाँ कहाँ पर वुमेन के साथ भेदभाव हो रहा है कि उन्होंने फेमिनिस्ट मूवमेंट चलाए उनके लिए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एजुकेशन की। The literacy rate among women is only 54% compared to 67% among men. ये 2011 का डाटा दिया गया, आप लोग अपडेट कर सकते हैं यहाँ पर 2011 का डाटा। तो जो वुमेन है लिटरेसी रेट में आप कंपैरिजन करें, वुमेन की 54% है तो मैन की 76% है। तो कहीं ना कहीं हमें मैन की बेटर एजुकेशन वो मिलेगी यहाँ पर। Similarly a smaller proportion of girl student go for higher studies. कहते कि उसी तरह से हम देखें तो बहुत ही कम लड़कियां ऐसी हैं जो हाई स्टडी कंप्लीट कर पाती हैं। When we look at school results, girls are well as boy if better in some places, but they dropped out because parents prefer to spend their resources for their boys education rather than spending quality of their sons and daughter equally on son their and daughter. कहते कि जनरली हमें देखने को मिला कि आप लोग मानते हैं कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रूढ़िवादी लोग हैं आज भी, वो क्या करते हैं ज़्यादातर वो अपने जो बॉयज़ होता है बॉयज़ की एजुकेशन पर ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स मिले। No wonder the proportion of women among the highly paid valued job is still very small. अगर हम बात करें वुमेन की तो जो हाई पेड जॉब्स हैं उनमें भी उनकी जो अगर हम अनुपात की बात करें वुमेन का वो बहुत ही कम है। तो यहाँ पर भी भेदभाव हो रहा है, भी अच्छी जॉब्स केवल मैन को दी जाती है जहाँ पर हाई वेल हाई पेड किया जाता है। On an average an Indian women work on hours more than an average man every day. अगर हम कंपैरिजन करें तो एक औरत आदमी से ज़्यादा घंटे काम करती है एक दिन में। Yet much her work is not paid and therefore often not valued. कहते हैं कि लेकिन उसको काम के बदले में पे नहीं किया जाता और अक्सर उसके इस काम को अनदेखा किया जाता। आप लोग मानते हैं कि आपकी मदर है, हाउस वाइफ है, तो बहुत सारा काम करती है घर का, लेकिन क्या है उसके काम की वैल्यू नहीं होती। क्यों? क्योंकि उसको पे नहीं किया जाता। The equal remuneration act 1976, that is most important act. देखिए क्या कहता है ये एक्ट, अंडरलाइन कीजिए इसको। Provide the equal wages should be paid equal work, यानी कि काम बराबर काम के बदले में बराबर वेतन मिलना चाहिए। However in almost all areas of work from sports and cinema, factory and field, women are paid less man. कहते हैं कि अगर हम बात करें स्पोर्ट्स में बात करें, किसी भी हम इंडस्ट्री में बात करें, सिनेमा में बात करें, स्पोर्ट्स में बात करें, तो वुमेन को कम पे किया जाता है मैन की तुलना में। Even when both Exactly the same work. जबकि बात यह आती कि दोनों एक जैसा वर्क करते हैं फिर भी वुमेन को कम पे करते हैं। अब हम अगला डिस्क्रिमिनेशन जानेंगे यहाँ पर। In many part of India parents prefer to have son and find way have the girl child aborted before she is born. कहते हैं कि देखो कितनी गलत बात है यहाँ पर कि बहुत सारे पेरेंट्स क्या है, लड़के की चाह रखते हैं वो, और लड़की को क्या करते हैं, जन्म से पहले अबोर्ट कर देते हैं। Such sex selective aborted led to decline in sex ratio. कहते हैं कि जब वो ऐसा करते हैं तो उससे क्या होता है, जो सेक्स रेशो होता है, लिंग अनुपात होता है, ratio between male and female, वो बहुत ही कम हो जाता है। देखिए यहाँ पर girls children per thousand boys in country to merely 1914। कहते हैं कि 1000 बच्चों के पीछे अगर हम बात करें गर्ल्स की संख्या वो 914 है, तो कहीं ही कम है ये। तो ये था इसमें हमारा कहीं ना कहीं हमारा जो रेशो होता है उसमें भी कम आता है, बच्ची को जन्म से पहले ही उसको अबॉर्ट कर दिया जाता है। और इसके लिए सरकार ने क्या किया, सरकार ने कैंपेन चलाया है, save girl child educate girl child. They are not safe even within their own home from beating, harassment and other form of domestic violence. कहते हैं कि कहीं ना कहीं हमें देखने को मिला कि महिलाएं हैं उनको हरास किया जाता है, कहीं ना कहीं उनको पनिशमेंट भी दी जाती है, घरों के अंदर भी वो सुरक्षित नहीं है कहीं ना कहीं। The ratio fallen below eighty fifty and eight hundred in some places. कहते हैं कि जो ये सेक्स रेशो की हम बात कर रहे थे नाइन फिफ्टीन है, जो कहीं कुछ डिस्ट्रिक्ट कुछ स्टेट ऐसे भी है जहाँ पर ये बहुत ही कम है, साढ़े आठ सौ या आठ सौ तक भी है। तो इससे हमें देखने को मिला कि किस तरीके से वुमेन के साथ भेदभाव किया जाता है, कैसे उनको डिस्क्रिमिनेटेड किया जाता है। Now we will continue women political representation, यानी कि औरतों की जो राजनीति में भागीदारी है वो क्या है। आप लोग जानते हैं कि मेल डोमिनेटेड समाज है हमारा, और अगर हम खासकर पॉलिटिक्स की बात करें तो यहाँ पर हम लोग, आप लोग जानते हैं कि हमारे थ्री लेवल होते हैं गवर्नमेंट के, सेंटर गवर्नमेंट, अगर हम बात करें लोकसभा की, राज्यसभा की, you can say parliament की बात करते हैं हम लोग यहाँ पर, तो वुमेन का हमें देखने को मिलेगा कि जो टोटल परसेंटेज है उनका टेन परसेंट, टेन परसेंट के आसपास है इसमें। अगर हम बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट में तो वुमेन का जो रेशो है वो बिल्कुल ही कम है, लेस देन फाइव परसेंट, पाँच प्रतिशत से भी कम। कहने का मतलब यह है कि स्टेट्स गवर्नमेंट के अंदर जो एम एल एज होती है वो फीमेल बहुत ही कम मिलेंगी हमें। लेकिन एक सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि हमारी जो लोकल गवर्नमेंट है, जिसे हम पंचायती राज के नाम से जानते हैं, वहां पर कहीं ना कहीं वुमेन को वन थर्ड जो सीट्स हैं, that is most important steps taken by the government of India, that one third seats in local government are reserve for women, जिसमें हमारी पंचायत आती है, म्यूनिसिपैलिटी आती है, उसमें वुमेन्स के लिए क्या वन थर्ड जो सीट्स हैं वो रिजर्व कर दी गई। तो that is most important point, you must have to remember women political representation. Central government में कितना दिया गया है हमारी पार्लियामेंट में अगर हम बात करें तो यहीं पर हम लोग बात करते हैं एक बार रेशियो के बारे में। That is most important, you must have to remember. और the third step, local government in which women have given one third और thirty three percent, you can say thirty three percent reservation given to women. That is a most important steps to give an equal rights to women. In India the proportion of women in legislature have been very low. अगर हम विधायिका में बात करें हमारी औरतों का जो अनुपात है वो बहुत ही कम है। For example the percentage of elected women member in Lok Sabha has never reach even ten percent of its total strength. कहते हैं कि अगर हम लोकसभा में बात करें वुमेन का जो परसेंटेज है वो 10% से कम ही रहा है। अभी कुछ समय पहले 2009 में 10 में ये प्रोपोर्शन 11 या 12 तक पहुंचा है, यानी कि कुछ सुधार हुआ पहले से। लेकिन अगर हम बात करें 10 या 11% की तब भी बहुत ही कम है। There share, यहाँ पर एक मैं आपको बताना चाहूँगा 10% से कम है। देखो यहाँ पर एक कमेंट किया गया इसी से रिलेटेड। ये हमारी पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में देखें ये चारों तरफ क्या है, जितने भी गेट्स हैं यहाँ पर एंट्री गेट के ऊपर मैन खड़े हुए हैं यहाँ पर, ठीक है ना, और इनकी वुमेन की एंट्री के ऊपर बैन लगाया गया है। इस कार्टून के माध्यम से वुमेन रिजर्वेशन बिल है, यानी कि बार बार पार्लियामेंट में आया लेकिन उसको नेग्लेक्ट कर दिया जाता है कि पार्लियामेंट में उनको कोई आ, मतलब बिल रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। लोकसभा के अंदर रिजर्वेशन की बात करें, ये बिल दस बार आ चुका है लेकिन कहीं पर भी इसको पा, पास नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? क्योंकि पार्लियामेंट में किसकी डोमिनेशन है, ज़्यादातर आप लोग देखते हैं कि पुरुष प्रधान पार्लियामेंट है हमारी, उसमें ज़्यादातर मेल को प्रेफर किया जाता है, मे फीमेल की कहीं ना कहीं नेग्लिजेंसी हमें देखने को मिलती है। टेन परसेंट से कम, ग्यारह या बारह तक भी चला जाता है datas. Their state in state assembly less than five percent. You must have to be remember state assembly, यानी कि जो एमएलए का चुनाव होता है, स्टेट असेंबली का चुनाव होता है, उसमें पाँच प्रतिशत से भी कम। देखिए एमएलए में तो बिल्कुल ही कम है ये। In this respect India is most bottom group of the nation in the world. आप लोग देखेंगे कि अगर हम बात करें महिलाओं की राजनीति में भागीदारी की तो हमारे इंडिया का नीचे बहुत नीचे स्थान आता है। India is behind average for several developing country Africa and Latin America. कहते हैं कि हम लोग डेवलपिंग कंट्री जैसे अफ्रीका, लेटिन अमेरिका, इन कंट्री के साथ कंपैरिजन करते हैं तो हम लोग इनसे बहुत नीचे हैं। In government cabinet largely all male, even when women become the chief minister और दी प्राइम मिनिस्टर। कहते हैं कि ज़्यादातर अपने मिनिस्टर हैं वो मेल हैं और यहाँ तक कि चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर भी हमें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं फीमेल। कहीं ना कहीं हम लोग अगर इंडियन हिस्ट्री की बात करें, प्रतिभा सिंह पाटिल का नाम आपने सुना, इंदिरा गांधी का नाम आपने सुना है, तो आप लोग कुछ पर्टिकुलर फीमेल को ही जानते हैं जो राजनीति में भाग लेती हैं। लेकिन अगर हम जनरली बात करें तो मेल का डोमिनेशन हमें राजनीति में देखने को मिलता है। That is most important point students that you must have to be remember. One way to solve this problem is to make legally behind to have a fair proportion of women in elected bodies. कहते हैं कि ये एक अच्छा तरीका ये है कि हम वुमेन के लिए क्या कुछ सीट्स रिजर्व कर दें। That is what in Panchayati Raj have done in India. कहते हैं कि पंचायती राज में तो वुमेन के लिए क्या सीट्स रिजर्व कर दी, वन थर्ड, वन थर्ड का मतलब thirty three percent. Most important है ये, याद रखें। वो कौन सा ऑर्गन है सरकार का जहाँ पर ए, मतलब सरकार का कौन सा पार्ट है जहाँ पर वन थर्ड सीट्स हैं वो रिजर्व हैं, तो लोकल गवर्नमेंट, यानी कि हमारी लोकल गवर्नमेंट बॉडीज है, इसमें पंचायत आती है, म्यूनिसिपलिटीज आती है। न्यू रिजर्व फॉर वुमेन, कहते हैं कि वन थर्ड सीट यानी कि तैंतीस परसेंट सीट है वो वुमेन के लिए रिजर्व कर दी गई है। Now there are more than ten lakh elected representative in rural urban local bodies. कहते हैं कि जो गाँव में और शहरों में लोकल गवर्नमेंट है जो हमारी, उसमें दस लाख से ज़्यादा जो वुमेन प्रतिनिधि हैं वो काम करती है। That is most important step to increase the participation of women in politics. That is most important student. तो you must have to remember the representation of women in political politics में अगर हम बात करें वुमेन की, that is also a comment we have discussion about this figure. So this is important proportion. Once again I would like to tell, uh, in Lok Sabha टेन इलेवन ट्वेल्व परसेंट तक अगर हम बात करते हैं तो लास्ट ट्वेल्व परसेंट है। और अगर हम बात करते हैं स्टेट असेंबली की, स्टेट असेंबली का मतलब हमारी जो एमएलए बनती है उसमें मात्र पाँच प्रतिशत से भी कम है। और लोकल गवर्नमेंट की अगर हम बात करते हैं, लोकल गवर्नमेंट में म्यूनिसिपैलिटी आती है, हमारी पंचायत आती है, तो अगर हम बात करते हैं तो one third seats are reserve for women, यानी कि थर्टी थ्री सीट्स हैं वो वुमेन के लिए रिजर्व की गई हैं। That is most important step to increase the participation of women in politics. Politics में इनका अनुपात बढ़ाने के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। Okay student, this, this is most important topic. And next topic we will start religion, communalism and politics. यहाँ पर हम लोग बात करेंगे अब रिलीजन की। As you know that chapter name is gender. Gender के बारे में आपने पढ़ा, कहीं ना कहीं वुमेन को डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ रहा है यहाँ पर। जेंडर के बाद जो सेकंड टॉपिक स्टार्ट होता है वो हमारा religion. Religion, communalism, communalism also related to religion. Communalism का मतलब होता है when a person think their religion superior than other, that is called communalism. Hindi में कहते हैं इसको सांप्रदायिकता, यानी कि जब हमारे मन में धारणा होती है कि हमारा रिलीजन ही सुपीरियर है अदर रिलीजन की तुलना में, ऐसी विचारधारा को हम लोग बोलते हैं कम्युनलिज्म। रिलीजियस, कम्युनलिज्म और पॉलिटिक्स। कहते हैं कि जब धर्म और राजनीति आपस में मिलते हैं तो क्या उसके रिजल्ट्स निकलते हैं। कुछ थिंकर है हमारे, उन्होंने क्या कहा है रिलीजन और पॉलिटिक्स के बारे में, यहाँ पर हम लोग डिस्कशन करेंगे जनरली। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करते हैं कंसीडर दी फॉलोइंग। कहते हैं कि जेंडर रिलीजन के, जेंडर के बाद अगर हम बात करें जो रिलीजन का मैटर वो भी बड़ा सेंसिटिव मैटर है। Gender the following, Gandhi ji use to say this religion can never be separated from politics. Most important quotation है ये, कोटेशन अक्सर आ जाती है एग्जाम में कि रिलीजन को कभी भी हम पॉलिटिक्स से सेपरेट नहीं कर सकते। Who said these words? Mahatma Gandhi ji. What he mean by legislation was not a particular particular religion like Hinduism और Islam, but moral values inform all religion. कहते हैं कि गांधी जी का मतलब ये नहीं था भाई किसी हम पर्टिकुलर रिलीजन को लेकर साथ चले, हिंदू या इस्लाम रिलीजन को। उनका मतलब ये था कि जो हमारे नैतिक मूल्य होते हैं that inform all religion, यानी कि जो सभी रिलीजन को इन्फॉर्म करते हैं। He believed that politics must be guided by ethnic, ethnic drawn from religion. कहते हैं कि उनका मानना था कि जो हमारी एक तरह से नैतिक मूल्य होते हैं उन्हीं के द्वारा रिलीजन को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। तो कोटेशन आती है यहाँ पर, who said these words, कि, अ, अगर हम बात करें religion can never be separated from politics, यानी कि धर्म को हम राजनीति से कभी अलग नहीं कर सकते। Who said these, Mahatma Gandhi ji ने ये बात कही कि राजनीति को हम धर्म से अलग नहीं कर सकते। Human right group in our country largely argue that most of the victim communalism in our country people from, uh, from religious minority. कहते हैं कि हमारे जो ह्यूमन राइट ग्रुप है उन्होंने अक्सर ये कहा कि ज़्यादातर जो शिकार हुए हैं सांप्रदायिक राजनीति के वो माइनॉरिटी ग्रुप हैं। They have demanded that the government take special step to protect religious minority. उन्होंने कहा कि उन्होंने डिमांड रखी कि सरकार को कुछ कदम उठाने चाहिए ताकि जो रिलीजियस कम्युनिटी हैं, जो माइनॉरिटी में अल्पसंख्यक है, उनको बचाया जा सके। Women movement has argued the family law of all religious discriminate against women. कहते हैं कि जो हमारे पारिवारिक कानून है, फैमिली लॉज हैं, वो भी कहीं ना कहीं अगर हम बात करें सभी धर्मों में डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट वुमेन, वुमेन के साथ भेदभाव किया जाता है। That is most important point that you have to be you have to be underline which law argued that of all religion discriminate against women. That is most important, you must have to be remember family law, परिवार से जुड़े हुए जो कानून होते हैं। So they have demanded the government should change these law, make them more equitable. कहते हैं कि इसलिए कुछ ग्रुप्स हैं, उन्होंने डिमांड रखी कि इन रूल्स को बदला जाना चाहिए जो परिवार से जुड़े होते हैं, जिसके कारण वुमेन के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता कहीं ना कहीं। All these instance involve a relationship religion and politics, but they do not seems very wrong or dangerous. Idea, idols and values drawn of different religion can be perhaps should be role in politics. People should be able to expert politics need, interest and demand. As member of the religious community, those who political should be sometime regulate practices practices religion so as to prevent discrimination and oppression. These political act are wrong as they treat every religious equally. कहते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, सभी धर्मों के साथ एक जैसा व्यवहार करना चाहिए, किसी के साथ हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं इसमें कम्युनलिज्म। कम्युनलिज्म क्या होता है, कम्युनलिज्म का मीनिंग क्या होता है? कम्युनलिज्म का मीनिंग मैं आपको जनरली बता देता हूँ कि जब हमारे मन में ये बात आती है कि एक रिलीजन या एक कम्युनिटी अपने आप को सुपीरियर मानती है दूसरों की तुलना में, ऐसी भावना को हम लोग बोलते हैं कम्युनलिज्म। तो कम्युनलिज्म जो बेस्ड है वो एक तरह से आप लोग देख सकते हैं कि रिलीजन के ऊपर बेस्ड है। रिलीजन के ऊपर कहीं ना कहीं हमें देखने को मिलती है और कहीं ना कहीं हम लोग क्या करते हैं, एक रिलीजन दूसरे रिलीजन को सुपीरियर मानता है। तो ऐसी कंडीशन में भी कहीं ना कहीं समाज के अंदर अलगाववाद की भावना, टूटने की भावना हमें देखने को मिलती है। Communal politics is based on the idea of religion. देखिए यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आउटलाइन किया गया है कि जो कम्युनल पॉलिटिक्स है वो किस आइडिया पर बेस होती है। एक तरह से अगर हम बात करें रिलीजन के सिद्धांत पर बेस होती है, रिलीजन को प्रेफर दिया जाता है। Basis on social community. Communalism involve taking along the following line. The follower particular religion must belong to one community. Their fundamental interest are same. Any difference that may have to be relevant or communal life. People follow some different religion cannot belong to the cannot belong to the belong to the same social community. If the follower of different religion have some uh, some community, they are specify immoral. Their interests are bounded by different people involve a conflict in this stream. Led to be belong to the different religion cannot live in equal citizen without one nation. कहते हैं कि कुछ जनरली हमें देखने को मिलता है कि तरह तरह के लोग रहते हैं, रिलीजन को फॉलो करते हैं, तो कहीं ना कहीं उनके बीच में कोई ना कोई अलगाववाद की भावना हमें देखने को मिलती है, डिस्प्यूट देखने को मिलता है। वो अपने रिलीजन को अक्सर ज़्यादा सुपीरियर मानने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे communal communalism can takes various form of politics, यानी कि जो सांप्रदायिकता है उसके विभिन्न रूप है राजनीति में। That is also board questions you must have to remember. कौन कौन से रूप है। The most common expression of communal is everyday belief that routinely involve religious religious prejudice, stereotype और रिलीजियस कम्युनिटी। कहते हैं कि सबसे पहले तो हमें जो सांप्रदायिकता है, धर्म को सुपीरियर मानने की जो बात है, वो हमें अपने दैनिक विचारों में, अपने विचारों में कहीं ना कहीं जो पूर्वाग्रह होते हैं, रिलीजियस कम्युनिटी होती है, उसमें देखने को मिलती है। एंड।